Hey guys, good evening and welcome to Devbhoomi career point. आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। तो देखिए, लगातार मैं आपको जनवरी से अक्टूबर माह तक के जो उत्तराखंड करंट अफेयर्स हैं उसका रिवीजन वीडियो उपलब्ध करवा रहा हूँ। उसका आज ये भाग दो है। कल हमने चालीस क्वेश्चनों का रिवीजन किया और आज के इस पार्ट में भी देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण उत्तराखंड करंट अफेयर्स के क्वेश्चनों को। आई थिंक चार या पांच पार्टों में ये पूरा रिवीजन क्लासेस जो है आपके उत्तराखंड करंट अफेयर्स की वो कंप्लीट हो जाएगी। तो इसके जितने भी भाग आएंगे आप ज़रूर वॉच करना। और साथ ही जिन लोगों का एग्जीक्यूटिव ऑफिसर टैक्स इंस्पेक्टर का एग्जाम है उनके लिए twenty फुल लेंथ टेस्ट सीरीज चल रही है एप्लीकेशन स्टोर पे। जिन लोगों ने अभी तक भी इनरोल नहीं किया कर लीजिए भाई, फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट्स हैं, इसमें दस सेट हैं जनरल स्टडी के, प्रत्येक टेस्ट में दो सौ क्वेश्चन है और दस टेस्ट हैं इसमें सामान्य हिंदी के, प्रत्येक टेस्ट में सौ क्वेश्चन है। और बहुत ज़्यादा हेल्प आपको इन टेस्ट सीरीजों से मिलेगी EO TI exam में, ये आप खुद ही देख लेंगे जब एग्जाम होगा। साथ ही देखिए बताना चाहूँगा जो हमारी रीजनिंग की क्लासेस आ रही हैं उनको भी आप फॉलो कीजिए, टेस्ट वाली क्लास भी और साथ ही चैप्टर वाइज क्लास में जो दूंगा उसको भी आप फॉलो करना। बाकी टेस्ट सीरीज जो चैनल पे आते हैं वो तो रामबाण है आपके लिए ग्रुप सी एग्जाम के लिए, उत्तराखंड जी के सामान्य हिंदी एंड सामान्य अध्ययन की, इनको तो आप बिल्कुल स्किप मत करना। तो चलिए आज देखेंगे उत्तराखंड करंट अफेयर्स रिवीजन महाकुंभ का भाग दो। पहला क्वेश्चन देखते हैं इसमें। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे, ठीक है, थोड़ा इसको जूम कर लेते हैं। और देखिए काफ़ी लोगों से मेरा निवेदन है, सभी लोगों से निवेदन है कि कुछ लोग ऐसे हैं हमारे चैनल पे जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब तो किया हुआ है बट बेल आइकन को नहीं दबाया, जिससे क्या होता है कि उनको नोटिफिकेशन नहीं जा पाता नई वीडियो का। तो जिन भी लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है प्लीज़ आप बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक करें ताकि कोई भी नई वीडियो आती है तो आपको तुरंत उसका अपडेट मिल पाए। ठीक है, तो चलिए शुरू करेंगे सेशन को। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, हाल में ही राज्य के किस व्यक्ति को पर्यावरण श्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इनमें से कौन व्यक्ति हैं जिनको पर्यावरण श्री पुरस्कार दिया गया दो हज़ार तेईस में? ठीक है, हाल में ही का मतलब समझ लेना, ये सभी करंट अफेयर दो हज़ार तेईस के हैं, जनवरी से लेकर आपके जनवरी से लेकर आपका मैं बोल चुका हूं कि अक्टूबर तक का मैं आपको इसमें रिवीजन करवा रहा हूं पूरा। ठीक है, तो हर क्वेश्चन में हाल में ही आएगा तो आप उसको माइंड ना करें। हाल का मतलब ये नहीं कि इसी हफ्ते या पिछले महीने का है, करंट अफेयर पूरे दो हज़ार तेईस का है, तो आपको ये याद रखना है कि पॉइंट क्या है इसमें। तो पर्यावरण श्री पुरस्कार दो हज़ार तेईस से सम्मानित होने वाले व्यक्ति हैं जगत सिंह चौधरी जंगली जी। ठीक है, जगत सिंह चौधरी, इनको हम जानते हैं मिश्रित वन खेती मॉडल के लिए। इन्होंने मिश्रित वन खेती मॉडल भी दिया था उत्तराखंड में, इसके लिए भी बहुत ज़्यादा इनको हम जानते हैं, पॉपुलर हैं ये। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। राज्य के किस थाने को देश के सर्वोत्तम थानों में तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ओवरऑल रैंकिंग आई थी बेस्ट पुलिस स्टेशन वाली, तो इसमें जो हमारा बनबसा थाना था इसको ओवरऑल तीसरा स्थान मिला था पूरे कंट्री में। ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ज़्यादा मैं यहाँ पे देखिए डिस्क्राइब नहीं करूंगा तो फिर लंबा हो जाता है। ठीक है, ब्रीफ में ही बताऊंगा जो भी होगा।
जोशीमठ आपदा के प्रभावित परिवारों को स्थायी पुनर्वास के लिए किस स्थान पर किए जाने का निर्णय लिया गया? तो जोशीमठ में देखिए आपको पता ही है काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे आपदा आ गई थी, ज़मीन में दरारें पड़ गई थी, जिससे बहुत से घर क्षतिग्रस्त हो गए थे। अब जो शासन था, शासन वगैरह का कहना था कि अनियोजित जो हमारा वहाँ पे भवन निर्माण हुआ है, साथ ही उसके अलावा जो गैर सीवित शोध, गैर शोधित सीवेज होता है, यानी कि सीवेज का ट्रीटमेंट प्लांट अच्छा नहीं है, ठीक है, यानी कि जो सीवेज का पानी होता है ना उसका निस्तारण सही तरीके से नहीं हुआ, वो भी एक रीज़न है। और हिमालयी क्षेत्र है और मोरेन पे बसा हुआ है जोशीमठ, कुछ वैज्ञानिकों ने ये भी बोला। बट जो ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन में पूछा कि कहाँ पे इनको पुनर्वास किया गया, तो ये पीपल कोटी नामक प्लेस में किया गया, तो ऑप्शन है इसका राइट आंसर है, ठीक है। जोशीमठ के लिए भाई मिश्रा कमेटी बनाई गई थी, मैंने आपको बताया भी था पिछले एक एग्जाम टेस्ट में उत्तराखंड के। तो मुझे बताओ जोशीमठ के लिए सबसे पहले जो मिश्रा कमेटी थी ये किस वर्ष बनाई गई थी, कमेंट कीजिएगा। जोशीमठ के लिए जांच के लिए मिश्रा कमेटी कब बनी थी बताइए। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 में उत्तराखंड ने कुल कितने पदक जीते? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स में उत्तराखंड का जो प्रदर्शन था ठीक ठाक रहा और उत्तराखंड ने टोटल सात पदक इसमें अपने नाम के, ठीक है, सेवन। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। राज्य सरकार द्वारा उत्तराखंड मिलेट मिशन योजना को कब शुरू किया गया? तो देखिए आप सभी को पता है जो 2023 का जो वर्ष है इसको यूनाइटेड नेशंस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ने क्या किया है, मिलेट ईयर घोषित किया है, यानी कि मोटे अनाजों का वर्ष, ठीक है, मोटे या पोषक अनाजों का वर्ष। तो उत्तराखंड में भी मिलेट मिशन योजना शुरू की गई भाई इसी तर्ज पे, और ये डेट थी 16 फरवरी 2023, ठीक है, ऑप्शन है इसका राइट आंसर है 16 फरवरी 2023, ठीक है। तो याद रखना मोटे अनाजों का या पोषक अनाजों का वर्ष है 2023। एंड 2024 का जो वर्ष होगा ये मैंने आपको बताया, ये उष्ट्र गणों का वर्ष होगा। उष्ट्र, उष्ट्र मतलब ऊंट, ठीक है, उष्ट्र गणों का वर्ष घोषित किया गया, कैमल। फरवरी 2023 में राज्य के कितने व्यक्तियों को संगीत अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो 2023 का जो हमारा संगीत अकादमी पुरस्कार मिला था फरवरी में, ये मिला था कितने लोगों को? चार लोगों को, ठीक है। डिटेल में देखना है तो आप देख लेना, करंट अफेयर की वीडियो मैंने तब दी थी आपको। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड नकल विरोधी कानून के तहत कितनी राशि के दंड का प्रावधान है? तो देखिए नकल कानून के तहत अधिकतम जो दंड का प्रावधान है वो है दस करोड़, ठीक है, दस करोड़ का जुर्माना लगेगा अधिकतम, ऑप्शन डी। सामाजिक प्रगति सूचकांक रिपोर्ट में उत्तराखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो सामाजिक प्रगति सूचकांक, ठीक है, तो सोशल प्रोग्रेस रिपोर्ट, इसमें आपका इंडेक्स रिपोर्ट थी, इसमें उत्तराखंड का ओवरऑल स्थान था फोर्टीन्थ, ऑप्शन ए राइट आंसर है फोर्टीन्थ। आगे बढ़ेंगे, मार्च 2023 में उत्तराखंड के कितने खिलाड़ियों को देवभूमि उत्तराखंड खेल रत्न पुरस्कार मिला? तो देवभूमि उत्तराखंड खेल रत्न पुरस्कार, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड सब इसमें मेंशन किए गए थे इस करंट अफेयर में और इस सेशन में।
और करंट अफेयर के इन क्वेश्चनों के लिए भाई हमारे एप्लीकेशन स्टोर पे एक कोर्स है, ठीक है, life time current affairs course, जिसका प्राइस है वन फोर्टी फाइव रुपीज़ और केवल एक बार की फीस है जिसकी वैलिडिटी लाइफ टाइम है। फिर उसके बाद आपको कभी पे करने की आवश्यकता नहीं है, उसमें कंटेंट जमा होते रहेगा। अभी उसमें सितंबर तक के उत्तराखंड करंट अफेयर्स के एमसीक्यूज और सितंबर तक के नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर के एमसीक्यूज अपलोडेड है, ठीक है। नवंबर फर्स्ट वीक में अक्टूबर के भी हो जाएंगे, तो ऐसे ही आगे बढ़ते रहेगा। तो अगर जिन लोगों ने नहीं लिया ले लेना, क्योंकि लाइफ टाइम इसकी वैलिडिटी और करंट अफेयर कितने इंपॉर्टेंट होते हैं आपको पता ही है। तो देवभूमि खेल रत्न अवार्ड मिला भाई कितने लोगों को? दो लोगों को, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, दो लोग। कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, बताओ किस किस को मिला था। राष्ट्रीय सुदूर संवेदी केंद्र की हाल में ही जारी भूस्खलन मानचित्र रिपोर्ट में राज्य का कौन सा जिला देश में भूस्खलन से सर्वाधिक प्रभावित जिला बना है? तो देखिए सबसे ज्यादा भूस्खलन से इफेक्टेड जो हमारा डिस्ट्रिक्ट है वो उसमें नाम आया भाई रुद्रप्रयाग का, ठीक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, रुद्रप्रयाग। आगे बढ़ेंगे। हाल में ही वर्ष 2022 के लिए कितने शिक्षकों को शैलेश मटियानी पुरस्कार के लिए चयनित किया गया? तो देखिए शैलेश मटियानी राज्य शिक्षक पुरस्कार ये शिक्षा के क्षेत्र में दिया जाता है, पहले तो आप ये जान लो। शैलेश मटियानी जो थे उत्तराखंड के एक साहित्यकार थे। रमेश चंद्र सिंह मटियानी इनका वास्तविक नाम था, बागेचीना में इनका जन्म हुआ था। इनके नाम पे शिक्षा का एक अवार्ड दिया जाता है भाई उत्तराखंड में, ठीक है, शैलेश मटियानी अवार्ड। और इस बार का जो अवार्ड दिया गया था शैलेश मटियानी अवार्ड, ये सत्रह लोगों को दिया गया था, या सत्रह टीचर्स को, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, सेवनटीन। और शैलेश मटियानी पुरस्कार की जो शुरुआत हुई थी राज्य शैलेश मटियानी शिक्षक पुरस्कार की दो हज़ार नौ में हुई थी। चलिए आगे बढ़ेंगे। जल जीवन मिशन योजना के तहत हर घर नल से जल पहुंचाने में कौन सा जिला अव्वल रहा? तो भाई जल जीवन मिशन के तहत हर घर में जल पहुंचाने में सबसे पहला स्थान मिला है देहरादून को, ठीक है, दो हज़ार तेईस में। तो ऑप्शन ए इसमें सही उत्तर हो जाएगा, देहरादून। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। मुख्यमंत्री एकल महिला सशक्त स्वरोजगार योजना के लिए न्यूनतम और अधिकतम कितने वर्ष तक की महिलाएं पात्र होंगी? तो देखिए एकल महिला सशक्त स्वरोजगार दोस्तों, जो एकल महिला होती हैं, लाइक जो विधवा महिलाएं हैं, निराश्रित महिलाएं हैं, डाइवोर्सी महिलाएं हैं, तो उनके लिए दोस्तों ये योजना शुरू की गई थी, स्वरोजगार योजना। इसमें जो एज क्राइटेरिया है, मिनिमम इसमें आपका 25 होनी चाहिए एज और मैक्सिमम 45 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी कि 25 टू 45 तक की एज जिनकी है वो महिलाएं इसके लिए पात्र होंगी। तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, पच्चीस और पैंतालीस। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। पूर्वी लद्दाख में स्वतंत्र फील्ड बटालियन की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो उत्तराखंड से देखिए कर्नल गीता राणा, जो कि पूर्वी लद्दाख में स्वतंत्र फील्ड बटालियन की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी बनी भाई, गीता राणा, इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखना। हाल में ही लॉन्च हुई पुस्तक Vipin the man behind the uniform पुस्तक के लेखक कौन है? तो बिपिन रावत पे ये पुस्तक है भाई, the man behind the uniform and writer is Rachna Bisht Rawat, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर इसका, रचना बिष्ट रावत ने इसको लिखा है।
वर्ष 2023-24 के लिए उत्तराखंड विधानसभा में कितना बजट पेश किया गया? तो उत्तराखंड में जो टोटल बजट आया भाई 2023-24 का, इसमें मैंने अलग से वीडियो दिया, आप वो देख लेना। एंड बजट का जो टोटल अमाउंट था वो था सतहत्तर हज़ार चार सौ सात करोड़ रुपए, ठीक है, सतहत्तर हज़ार चार सौ सात, यानी कि ऑप्शन सी सही हो जाएगा इसका। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल में ही अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2023 कहाँ पे आयोजित हुआ? तो 2023 का योग महोत्सव ऋषिकेश में आयोजित हुआ, ठीक है। योग दिवस, ठीक है, योग दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष योग दिवस मनाया जाता है 21 जून को, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, योग दिवस मनाया जाता है 21 जून। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। पीएम आवास योजना ग्रामीण में उत्तराखंड कौन से स्थान पर रहा? देखिए ग्रामीण और शहरी दो प्रकार से रैंकिंग बनती है। तो ग्रामीण जो रैंकिंग हुई थी, ठीक है, तो उसमें उत्तराखंड का ग्रामीण वाले में उत्तराखंड का स्थान था प्रधानमंत्री आवास योजना में दूसरा ओवरऑल, ठीक है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका, सेकंड प्लेस पे था उत्तराखंड। अच्छा क्वेश्चन है भाई ये। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 में प्रति व्यक्ति आय में कितने फीसदी की बढ़ोतरी हुई है? तो देखिए उत्तराखंड की जो प्रति व्यक्ति आय है वो बढ़ते ही जा रही है, ठीक है, उसमें लगातार सुधार देखने को मिल रहा है। तो इस बार जो आया था लास्ट इकोनॉमिक सर्वे, उसमें बताया गया कि टोटल इंक्रीमेंट हुआ है उत्तराखंड के पर कैपिटा इनकम में दस दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत का, ठीक है, दस दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टोटल जो पर कैपिटा इनकम है वो भी बढ़ गई है अब काफी ज्यादा, किसी टेस्ट में मैं इंक्लूड कर दूंगा अब इसको टोटल। उत्तराखंड की पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहाँ पे स्थापित होगी? तो पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बन रही है वही अभी निर्माणाधीन है हल्द्वानी में, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है हल्द्वानी। हाल में ही किसने राष्ट्रीय युवा संसद में उत्तराखंड का प्रतिनिधित्व किया और जी ट्वेंटी सम्मेलन में भाषण दिया था? तो देखिए जो जी ट्वेंटी सम्मेलन चला था उसमें राष्ट्रीय युवा जो संसद में उत्तराखंड का प्रतिनिधित्व किया था दिव्या नेगी ने। दिव्या नेगी का जो शानदार भाषण था काफी ज्यादा वायरल भी हो गई थी ये, तो दिव्या नेगी इसका राइट आंसर है। महंगाई के मामले में उत्तराखंड का देश में कौन सा स्थान रहा? तो 2023 मार्च लास्ट तक के आंकड़े हैं, 2023 मार्च लास्ट तक का जो आंकड़े आए उसमें महंगाई में देश भर में उत्तराखंड का जो स्थान था वो था आपका चौथा, फोर्थ प्लेस, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। बीस सूत्रीय कार्यक्रम के तहत निर्धारित विकास सूत्रों की रैंकिंग में राज्य के किस जिले ने टॉप किया? तो बीस सूत्रीय कार्यक्रम वाला जो चल रहा है ना हर जिले में डेवलपमेंट के लिए, समावेशी विकास के लिए, तो वो एक, एक कार्यक्रम में सबसे ज्यादा रैंकिंग की टिहरी गढ़वाल ने, ठीक है, तो टिहरी इसका राइट आंसर है, टॉप में रहा था टिहरी, अप्रैल 2023 का करंट अफेयर है। उत्तराखंड सरकार द्वारा पशु संरक्षण के लिए कौन सा प्रोजेक्ट शुरू किया गया? तो ए हेल्प, यानी कि ए हेल्प का मतलब होता है एनिमल हेल्प, ठीक है, एनिमल हेल्प नामक यहाँ पे प्रोजेक्ट शुरू किया गया है उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा। दूसरा देखिए अभी हाल में आपने देखा होगा सड़कों पे जो गड्ढे होते हैं ना, गड्ढे भरने के लिए भी एक एप्लीकेशन लॉन्च की गई जिसको बोला गया मुख्यमंत्री पैच रिपेयरिंग ऐप, ठीक है, पैच मतलब गड्ढा होता है, पैच रिपेयरिंग ऐप, ठीक है। और ऐसे ही दोस्तों एक चीज ध्यान रखना, भूकंप भूकंप अलर्ट लॉन्च करने वाली जो एप्लीकेशन है, ठीक है, भूकंप अलर्ट को बताएगी पहले ही, या भूकंप से जो नुकसान होगा उससे संभावित जो चीज़ें रहेंगी वो बताएंगे, जब रेस्क्यू होता है तो उसमें हेल्प मिलेगी। तो ऐसी प्रकार की कुछ अलग से एप्लीकेशन बनाने वाला उत्तराखंड पहला राज्य बना है। इस पर मैंने वीडियो दी थी आई थिंक, आपको चेक कीजिएगा। देखिए हमारे प्ले जो हमारे चैनल है ना, चैनल पे अलग अलग प्लेलिस्ट बनी है। जो करंट अफेयर के टॉपिक है आपको, वो करंट अफेयर्स की एक प्लेलिस्ट है विथ उत्तराखंड, मैंने उसमें लिखा होगा करंट अफेयर्स विथ उत्तराखंड, तो उसमें आप देख लेना, ये टॉपिक वगैरह दिए हैं उसमें। तो पशु संरक्षण के लिए ऐप है, गड्ढे भरने के लिए पैच रिपेयरिंग ऐप है, ऐसे और भी एप्लीकेशन। अब एक दिन मैं एक सोच रहा हूँ कि वीडियो दूँ उसमें उत्तराखंड के प्रमुख एप्लीकेशन जो है। दुनिया की सबसे छोटी तितली ग्रास ज्वेला उत्तराखंड के किस जिले में पाई गई? तो देखिए सबसे छोटी तितली होती है ग्रास ज्वेला, और इसको देखा गया कहाँ पे? पिथौरागढ़ जनपद में, ठीक है, ऑप्शन है इसका राइट आंसर है पिथौरागढ़ जनपद में। देखिए जो उत्तराखंड की राज्य तितली थी कॉमन पीकॉक, कॉमन पीकॉक थी ना, तो इसका भी नाम चेंज हो गया, अब आपको पता ही होगा। कॉमन पीकॉक का जो नया नाम है वो है वूली बेडेंड, ठीक है, woolly banded peacock, woolly banded peacock, ठीक है। ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में आने वाले, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राज्य तितली जो थी कॉमन पीकॉक, इसका नाम हो गया वूली बेडेंड पीकॉक। और दुनिया की सबसे छोटी जो तितली मिली ग्रास ज्वेला, ये कहाँ पे मिली? पिथौरागढ़ में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अनुसार न्याय दिलाने के मामले में भारत के 18 बड़े राज्यों में उत्तराखंड का कौन सा स्थान रहा? तो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट में देखिए बड़े राज्यों में उत्तराखंड के 18 राज्यों में रैंकिंग जो रही वो रही फोर्टीन्थ, जो कि बहुत ज़्यादा बेकार रैंक मैं बोलूँगा, ठीक है। यानी कि उत्तराखंड में भी काफ़ी जो केसेस हैं, पेंडिंग केसेस की संख्या बढ़ती जा रही है, न्याय जो है बहुत लेट होता है भारत में। सावित्रीबाई फुले प्रशंसा अवार्ड 2023 किसे दिया गया? तो देखिए प्रोफेसर डॉक्टर शशि पांडे जी को सावित्रीबाई फुले प्रशंसा अवार्ड दिया गया 2023 का, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। वर्तमान में उत्तराखंड अर्थ एवं संख्या निदेशालय के अनुसार उत्तराखंड का सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला जिला कौन सा है? तो ये डेटा है भाई अप्रैल 2023 तक का, ठीक है। तो अप्रैल 2023 तक उत्तराखंड का पर कैपिटा इनकम में सबसे ज्यादा जो जनपद था वो था हरिद्वार। हरिद्वार की जो पर कैपिटा इनकम है भाई सबसे ज्यादा है। अब होगी भी क्यों नहीं भाई, सबको ही पता है हरिद्वार जो है धर्म नगरी है, और तुम बोल सकते हैं कि जो हमारी कुंभ नगरी है, बहुत से श्रद्धालु वहाँ पर लगातार आते रहते हैं, कुछ ना कुछ इवेंट होते रहते हैं, ठीक है। तो हिंदू धर्म के जो भी हमारे श्रद्धालु होते हैं उनका मेन स्पॉट है वो, और वहाँ पे लोग बिजनेस में है, एक ठेले वाला भी यहाँ लाखों रुपए कमाता है भाई, चाय वाला हरिद्वार में। तो हरिद्वार की पर कैपिटा इनकम तो ज़्यादा होनी है भाई, ठीक है। तो ऑप्शन बी सही है इसका। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन ही अब गायब हो गया, इसमें पता नहीं क्या क्वेश्चन था।
चलिए कोई नहीं, क्वेश्चन अब हट गया है। आई थिंक ये क्वेश्चन होगा आपका पौड़ी, चंपावत, रुद्रप्रयाग, ठीक है, चंपावत, नैनीताल। चलिए अब जो भी क्वेश्चन था आप मिट गया तो क्या कर सकते हैं, ठीक है, बस यही है, लास्ट क्वेश्चन था आई थिंक ये, वो भी इरेज हो गया, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज उत्तराखंड करंट अफेयर्स रिवीजन महाकुंभ का पार्ट टू। आज कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को देखा हमने, आगे फिर जो नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें अन्य महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। बाकी किसी क्वेश्चन में अगर क्वेरी हो, डाउट हो, कुछ भी हो, आप लोग मेंशन करना, ताकि नेक्स्ट जो पार्ट आएगा उसमें मैं इसका करेक्शन कर दूंगा। साथ ही देखिए आप सभी को बोल दूं कि जिनका अभी एग्जाम होना है आर ओ आर ओ का, वो लोग रीजनिंग की भी मेहनत करो भाई जीएस के साथ साथ, क्योंकि आर ओ आर ओ में देखिए भैया सौ नंबर की जीएस है और पचास नंबर की रीजनिंग, और पचास के रीजनिंग से बहुत ज़्यादा मेरिट वेरी करेगी, ठीक है। तो इसको भी आपने ध्यान से करना है, इसमें मेहनत करना आप लोग। बाकी EO TI का काफ़ी लोग बोला वन डे एग्जाम है भाई, हाँ केवल वन डे एग्जाम है, इसमें कोई भी इंटरव्यू नहीं है, कुछ नहीं है, केवल एक आपको पे, दो पेपर देने हैं, एक ही दिन में होंगे, एक पेपर सामान्य अध्ययन का होगा, एक हिंदी का होगा, इसमें जिसने बाजी मार ली उसका सिलेक्शन है भाई, ठीक है। बाकी देखिए वीडियो जो वीपीडीओ का नया फॉर्म आया था स्नातक स्तरीय परीक्षा में, वीपीडीओ भी है इस बार, तो फिर से वीपीडीओ आया, उसका लिंक ओपन हो चुका है, तो आप लोग फॉर्म भर लेना आप, ठीक है। वीपीडीओ के लिए ट्रिपल सी मैंडेटरी है, इस चीज़ का ध्यान रखें, भले आपने बीसीए किया हो, बीबीए किया हो, कंप्यूटर का डिप्लोमा किया हो, कुछ भी किया हो, कंप्यूटर में इवन डिग्री हो आपके पास, पोस्ट ग्रेजुएशन हो, बट फिर भी आपके पास ट्रिपल सी होना चाहिए, क्योंकि अर्हता ही यही रखी गई है, पता नहीं किस प्रकार का ये काम करते हैं आयोग वाले, नियमावली बनाने वाले, ठीक है। अब कोई ग्रेजुएट है कंप्यूटर में या पोस्ट ग्रेजुएट है, उसको ट्रिपल सी कॉन्सेप्ट जो होते हैं बेसिक जो सर्टिफिकेट है उसकी क्या आवश्यकता है, बट फिर भी देखिए नियमावली ऐसी बना दी है, ऐसा पेंच फंसा है। बट जिनके पास ट्रिपल सी नहीं भी है वो लोग स्नातक स्तरीय के अन्य जो पोस्ट है उनके लिए आप एलिजिबल हो, ठीक है। तो आप अन्य पोस्टों के लिए फॉर्म जरूर भरना, ट्रिपल सी में नो कर देना आप लोग, बस इतना ही है, लेकिन फॉर्म भरिएगा जरूर, ओके। जल्दी इसकी भी टेस्ट सीरीज शुरू करेंगे एप्लीकेशन पे फिर वीपीडीओ नए वाले फॉर्म के। So guys thank you for watching. यहीं पे मैं सेशन को समाप्त कर रहा हूँ। जाने से पहले हमेशा की तरह बोलना चाहूँगा, अपने जीवन में यार कम से कम एक पेड़ लगाएं, लोगों को भी इसके लिए अवेयर करें, मोटिवेट करें। बाकी जितने भी क्लासेस दे रहा हूँ मैं, जितने भी टॉपिक्स आपको दे रहा हूँ, उनको आप फॉलो करना, स्किप मत करना, बहुत हेल्प मिलेगी इन टॉपिक से आपको आने वाले एग्जाम्स में, ठीक है। चलिए तो यहीं पे सेशन समाप्त करते हैं दोस्तों, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। अपना ध्यान रखिएगा आप लोग, अच्छे से स्टडी कीजिएगा, सेल्फ मोटिवेशन और अपना एनर्जी लेवल कंटिन्यू रखिए एग्जाम हॉल तक। अगर आप वो बरकरार रखने में कामयाब हो पाते हैं तो यकीन मानिए सफलता आपके कदम चूमेगी। जय हिंद, जय देवभूमि, शुभ रात्रि, गॉड ब्लेस you all.